नमस्कार दोस्तों, आज बहुत दिनों के बाद एक वीडियो बनाने का समय मिला। आप सभी जानते हैं पिछले दस दिन से, खासकर जब से stray mopup राउंड चल रहा है, तब से काफ़ी एडमिशन्स में हम काउंसलर्स बिजी हो गए हैं। और 2022 वाकई में ही एक क्या क्या बोलूँ, झटका देने वाला साल है। जो लोग वेट कर रहे थे उनके लिए बहुत अच्छा हो गया है। शायद जब से मैं ये काउंसलिंग करता हूँ दस साल से ऊपर हो गया, ऐसा कभी नहीं हुआ था कि जस्ट नीट क्वालिफाई पे सीट आराम से मिल रही है, बिना किसी मेहनत के मिल रही है और बैठे बिठाए मिल रही है और बल्कि डिस्काउंट में मिल रही है। तो MBBS कोर्स जिसको हमेशा हम हम एक मान के चलते हैं कि बच्चे बहुत ज़्यादा करने वाले और सीटें कम है, फिलहाल 2022 में पूरा ट्रेंड रिवर्स हो गया है। तेईस में क्या होगा भगवान जाने। और इसका सबूत ये है कि अब stray mopup राउंड चल रहे हैं और बहुत सीटें खाली हैं। मतलब मैं एक रफ एस्टिमेट लगाऊँ तो शायद पूरी इंडिया में प्राइवेट MBBS की कम से कम इस समय 2000 सीटें खाली हैं, अगर हम सारी इंडिया की सीटों को जोड़ लेंगे। और यही वजह है कि <coughs> कॉलेज डेस्परेट हो रहे हैं, आपको फ़ोन्स आ रहे हैं, मैसेज आ रहे हैं, डिस्काउंट दिया जा रहा है कर्नाटका वगैरह द्वारा ताकि आप आके एडमिशन लें। और इसी का एक और सबूत है, 2000 नहीं तो 1500। और देखिए बहुत बड़ा नंबर होता है, क्योंकि एक फर्स्ट ईयर में अगर एडमिशन नहीं होता है तो वो सीट पाँच साल तक खाली रहती है। और हरियाणा का stray mopup राउंड का नोटिफिकेशन आ गया। इस समय आज रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है, फ्रेश रजिस्ट्रेशन अलाउ की गई है पहली बार, सिर्फ हरियाणा में नहीं, राजस्थान को आप ले लीजिए, आप किसी भी स्टेट काउंसिल को ले लीजिए, आप एमसीसी को ले लीजिए। खैर एमसीसी फ्रेश रजिस्ट्रेशन अलाउ नहीं कर सकती stray mopup में, बट इतनी सीटें अवेलेबल हैं कि अगर आपने mopup राउंड में कोई कॉलेज यूनिवर्सिटी नहीं भी भरी थी और आप stray mopup में लेना चाहते हो तो वो आपको देने को सीट तैयार है। तो ये भी बहुत बड़ा चेंज है रूल का, और बाकी स्टेट्स का तो बुरा हाल है। जल्दी से देख लेते हैं, आज से स्टार्ट हो चुका है stray mopup की रजिस्ट्रेशन हरियाणा में। लेकिन देखिए हरियाणा एक बजट वाला स्टेट है जिसमें हमारा काम 75 लाख रुपीस में हो जाता है SGT के अलावा। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि आदेश जैसा कॉलेज जो कि बिल्कुल टॉप क्लास कॉलेज गिना जाता है पूरी नॉर्थ इंडिया में, पंद्रह सीटें खाली हैं, आठ चार सीटें अल्फला में खाली हैं। ये सब प्राइवेट कॉलेज हो गए जो पांचों हैं। वर्ल्ड मेडिकल कॉलेज झज्जर जैसा हम हमेशा बाईस सीटें खाली हैं, आठ SGT में खाली हैं। सो टोटल अगर आप जोड़ लें तो ये पचास के करीब तो MBBS सीटें हैं जो अभी अवेलेबल हैं। और लास्ट राउंड में 117 नंबर पे भी आपको हम जानते हैं झज्जर एलोकेट हुआ था। stray mopup में वो लोग भी आपको मैं जानकारी दे दूं जिनको सीट नहीं भी मिली थी, जिनको मतलब सीट हम याद याद कीजिए, पहले रूल ये होता था कि मॉपअप में आपको सीट मिली और आपने नहीं ली तो डेफिनेटली आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट भी खराब होता था, प्लस आप डेफिनेटली अगले राउंड में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते थे stray mopup में। बट इस साल रूल्स हर जगह चेंज हो रहे हैं। हरियाणा में तो बिल्कुल ये है कि देखिए, डेफिनेटली अगर आपने थर्ड राउंड में रिपोर्ट कर दिया है, डॉक्यूमेंट जमा करा दिए, फीस जमा करा दी, तो तो आप बाहर है। लेकिन अगर आपको थर्ड राउंड में सीट मिली थी और आपने नहीं भी ली थी तो भी आप stray mopup में हरियाणा में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये पहली चेंज है। उसके अलावा जैसा मैंने कहा, सबसे ऊपर देखिए PGIMS जो फेमस कॉलेज है उसके BDS की 24 सीटें खाली हैं। बाकी BDS को तो हम ना ही देखें तो अच्छा है। ये सिर्फ हरियाणा का एग्जांपल है। यमुना डेंटल कॉलेज में 88 खाली हैं शायद टोटल 100 में से। PDM Bahadurgarh में 76 खाली हैं 100 में से, तो खाली 24 एडमिशन हुआ है। और पूरी उम्मीद है कि अभी तक वो रूल आया नहीं है, लेकिन आ जाएगा आजकल में कि BDS के लिए शायद कट ऑफ गिराई जाएगी तो 50 परसेंटाइल के बदले नीचे वाले, ताकि BDS की कुछ सीटें भरें। लेकिन MBBS का भी हालत ये है, और जो लोग फिलहाल पेशेंटली वेट कर रहे थे, जिन्होंने अब तक कोई सीट नहीं ली है, शायद उनको नॉर्थ में ही आदेश, SGT जैसी सीटें मिल जाएं। जैसा कि हम जानते ही हैं, खबर है कि हिमाचल में MMU सोलन में भी अभी भी कुछ सीट्स अवेलेबल हो सकती हैं लास्ट राउंड के लिए। और राजस्थान में तो हम जानते ही हैं, दूसरा जो उनका नोटिस आया हुआ है मैं आपको दिखाऊं फिर से, राजस्थान ने भी फ्रेश रजिस्ट्रेशन अलाउ कर दी है stray mopup के लिए, जो भी सब दिल्ली से क्लोज पड़ते हैं। और ये कल आया था देखिए, जिसमें फिर से वो कह रहे हैं कि आप फ्रेश रजिस्ट्रेशन चाहें तो कर सकते हैं। वैसे वो तर, आज 12 तारीख तक था, तो खैर जिन्होंने करना था वो कर दिया होगा। और stray mopup कॉलेज लेवल में 27 तारीख को होंगे। लेकिन अगर आप सीटें देखोगे तो राजस्थान में भी MBBS की खासकर पैसिफिक कॉलेजेस में देखिए, एक पैसिफिक में तो 70 सीटें खाली हैं, 70, which is very high number. और टोटल आप देखिए MBBS को अब सिर्फ MBBS MBBS को जोड़ेंगे तो 110 सीटें हैं जो कम फीस वाली होती हैं ऑफिशियली। और फिर अगर आप हम उसमें आ जाते हैं प्राइवेट में, तो टोटल मिला के 90 और 109, पूरी 200 सीटें राजस्थान में खाली हैं। जैसा हमने देखा 50 सीटें हरियाणा में खाली हैं। तो इस तरह हम सारे इंडिया को अगर जोड़ेंगे, पहली बार हो रहा है कि कर्नाटका में आज तक सीटें मिल रही हैं, मतलब, और बहुत रीजनेबल फीस में 1 करोड़ के पैकेज में बेंगलोर के कॉलेजेस मिल रहे हैं, जो आज तक कभी नहीं देखा था एटलीस्ट मैंने अपने MBBS काउंसलर के करियर में। तो जो भी MBBS करना चाहता है, मौका इस साल सीट लेने का। जैसा मैंने कहा हरियाणा में खुल चुका है, BDS भी अवेलेबल है, सोचिए वो भी PGIMS जैसे कॉलेज में। सो जो लोग वो लेना चाहते हैं, वो भी अभी तक जो खाली बैठे हैं, वो ये इसके लिए भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।
जनरली ये जो सरकारी, क्योंकि ये तो सरकारी कॉलेज है तो देखिए इनमें तो स्टेट कोटा लगता है पचासी परसेंट का, लेकिन अगर सीट खाली जाने वाली होगी तो शायद वो किसी को भी दे दें। तो stray mopup में भर सकते हैं। stray mopup की बाकी डिटेल अभी आनी है कि कहाँ पर होगा, कैसे होगा, लेकिन अगर उन्होंने कल तक का समय दिया है रजिस्ट्रेशन के लिए तो हम मान के चलते हैं कि छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस तारीख को हो जाना चाहिए। So best wishes, best of luck. जो लोग बचे हुए हैं उनके लिए काफ़ी सीटें अवेलेबल हैं, ले लीजिए, अपने MBBS का सपना पूरा कीजिए। हमारे लिए कुछ अब खास काम बचा नहीं है तो फिर भी मैं अपना नंबर बता रहा हूँ, nine six four three three six two three two zero. जो भी हमसे छोटी मोटी <laughs> सलाह लेना चाहते हैं, एक बेसिक फ़ी ले दे कर हमसे कंसल्टिंग कर सकते हैं। अब पूरा पैकेज लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अब दो तीन दिन की ही काउंसलिंग बची है। आपका दिन शुभ हो, नमस्कार।